नरेंद्र मोधी जी ने कहा भाईयों और भेनों करोना आया है थाली बजाओ ठाली बजाओ करोना भाग जायेगा और पूरे हिंदुस्तान से थाली बज़़वादी और पता नहीं क्या हुआ हिंदुस्तान थाली बजाए उसके बाद कहते हैं घंटी बजाओ हिंदुस्तान घंटी बजाए उसके बाद कहते हैं मोबाल पोन निकालो उसकी लाइट जला दो अभ देखिये ये व्यक्ति हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री है गेरी बात बोल रहा हूं ये व्यक्ति हिंदुस्तान का प्रधान मंत्री है और ये एक्षिन ले बजाए अर्द्वेवास्ता की रक्षा करने के बजाए मजदूरों के लिए रेलवे टिकेट बस टिकेट करीने के बजाए देश को कह रहा है घंटी बजाओ और ये जो मीडिया वाले हैं ये 24 गंटे दिखा रहे हैं देखो हिंदुस्तान गंटी बजा रहा है गंटी बज़रे गंटी बज़रे सब जगे और ताली बजाओ भई या गंटी बज़री है और आज उत्तर प्रदेश में जाईए देखिए मेरे फोन पर भी वीडियो आया है लाशों का धेर पड़ा हुआ है जगे नहीं है लाशों को रखने के लिए जगे नहीं है लाशों को लखने के लिए नरेंद्र मोधी जी ने इसके बारे में कुछ बोला आपसे कि कोरोना फैल गया लाखों लोग मर गए हिंदुस्तान की अर्द्वेवस्ता नश्ट हो गई मैं प्रदान मंत्री हूँ कुछ बोला उनोंने प्रेस वालोंने कुछ बो यह रखवाले हैं इनका काम रक्षा देश की रक्षा करने का है यह रखवाले हैं बिग गए हैं सब के सब बिग गए हैं चोपिस घंटा यह नरेंद्र मोदी का चेहरा दिखाते हैं क्यूं बाई और मैंनों बात समझो यह नरेंद्र मोदी की सरकार नहीं है ये दो-तीन उद्योग पती मित्रों की सरकार है और ये पूरा ड्रामा जो चल रहा है ये आपके जो प्रधान मंत्री है ये उनकी कटपुतली है ये जो कहते हैं ये करते हैं इनको सिरफ बाशन देना आता है ये जाते हैं बिंगॉल में कह देंगे भहिया सोन और बंगला बना दूंगा तोपी पहन लेंगे असाम में जाएंगे गमचा पहन लेंगे राइनो उठा लेंगे और कहेंगे भाईया देखो BJP को वोट दो और फिर नोट बंदी करेंगे GST लागू कर देंगे अब आप मुझे बताओ यहां पर बारी भीड है इस भीड में नोट बंदी से किसी को फाइदा हुआ कोई है यहां पर एक व्यक्ति जो कह सकता है हाँ भाईया नरेंदर मोदी ने फाइदा करवा दिया है कोई एक नहीं है कोई यहां पर एक व्यक्ति है जो बता बोल सकता है कि यहां भाईया घंटी ने मुझे करोना से बचा दिया मोबाइल फोन से करोना भाग गया ना कोई नहीं है किसी भी दुकांदार से आप पूछ लो छोटे बिजनस वाले से पूछ लो जो इस देश को रोजगार देते हैं पचास परसेंट रोजगार ये लोग देते हैं छोटे दुकांदार छोटे बिजनस वाले कोई छोटी से दुकान चलाता है इन से आप पूछो भाईया नोटबंदी से फाइदा हुआ हाँ जोड के कहते भाईया नहीं हमें तो बरबात कर दिया फिर पूछो GST से फाइदा हुआ कहते नहीं पाँच-पाँच अलग-अलग टैक्स लगा दिये 28% टैक्स लगा दिया आज तक हमें नहीं समझा रही बात आज तक हमें GST नहीं भननी आ रही हमारा बिजनस खतम कर दिया, नश्ट कर दिया आज ये देश अपने युवाओं के लिए रोजगार नहीं पैदा कर सकता ये सचाईए क्यूँ? क्यूँकि जो रीड की हड़ी रोजगार पैदा करने की रीड की हड़ी है उसको नरेंद्र मोदी ने, RSS ने, अमिच्छान ने तोड़ दिया कैसे तोड़ा? नोट बंदी करके तोड़ा GST लागू करके तोड़ा जब करोना आया उनको एक रुपिया नहीं दिया बिंगोल से लोग जाते हैं आप लोग जानते हो, समझते हो पूरे देश में आपके लोग जाते हैं काम करने कहीं भी चले जाईए मज़दूरी आप लोग करते हो आप खुण पसीना देते हो जब आप लोग वापिस लोटना चाहरे थे कोरोना आया नरेंद्र मुदी ने आपको बस टिकेट दिया दिया बस टिकेट रेलवे टिकेट दिया आपको नहीं कहते हैं नहीं मैंनी